हमें लेना है तीन प्यास उसे मोटी मोटी काट करके हलके से फ्राइ कर लेंगे उसके बाद यहां पर हम टमाटर आइट कर देंगे उसी में टमाटर को भी हलके से फ्राइ करने के बाद थोड़े से सॉफ्ट होने के बाद उसमें नमक और काजू आइट कर देंगे नमक और अच्छे से अच्छे से अच्छे से आइल में फ्राय करने के बाद भूनते वे पका लेंगे प्र हमारा पेस्ट था था ना हम पीस कर रखे थे वह भी इसी में आइड कर देंगे प्यास टमाटर और काजु का इसमें मिला देंगे मिलागर अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब दो चम्चे गरम मसाला पाउडर दाल देंगे और थोड़ा सा पुदीना दाल देंगे दाल कर इसे मिक्स कर लेके इसमें थोड़ा सा लेमन जूस भी मिला देंगे तो मेरी रेसिपी के साथ जुड़े रही है वीडियो लास्ट तक देखिए तो हमारा चिकन बनकर रेडी हो गया है यहाँ पर अब बनाते है जीरा राइस उसके लिए मैंने एक बरतन में आयल दाल दिया है अब उसमें दालेंगे जीरा मैं ज्यादा सपाइस नहीं दाली इसम में हम अध्र क्लेसन दाल देंगे उसे भूण लेंगे अध्र कलर चेंच होने के बाद हम इसमें पानी दाल देंगे किसले हम चाम्वल लिए मैं नवक बॉल आनने तक हम इसे पकाएंगे देखिए यहां पर पानी में बॉयल आ गया है अब मैं इसमें चावल लाइट कर दूंगी हमारे जो मैंने वाश करकर रखा था चावल लाइट करने के बाद हमें इसे ढख करके थोड़ी देर तक पका लेंगे हमारे चावल अच्छे से पकने तक देखिए तो यह इसे सर्फ करते हैं तो यहां पर मैंने जीरा राइस और चिकन सर्फ किया है देख सकते हैं आप लोग आप लोग को मेरी रेसिपी कैसी देखी प्लीज लाइक करिए शेयर करिए कॉमेंट में जरूर बताइए फ्रेंड्स सब्सक्राइब करना ना भूलिए यह तक के लिए आला हाफिस